Triangle theory of refuelling petrol. Okay दोस्तों, आज मैं आपके सामने में कुछ तथ्य लेके आने वाला हूँ जो कि पेट्रोल भरते वक्त आपके काम आएंगे। पेट्रोल भरते वक्त आपको किन बातों का ध्यान रखना है और चर्चा इस बात पे रहेंगी कि ये बहुत प्रैक्टिकल है, प्रैग्मेटिक है, क्योंकि आप अब तक मैं जो भी चीज़ लेके आ रहा हूँ आपके सामने में बहुत सारे टॉपिक्स छेड़े हैं और वो Triangle theory में आपकी समझ बढ़ाने के लिए, क्योंकि जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है अगर वो आप तक पहुँचे तो वो ज्ञान जितना ज़्यादा प्रचार प्रसार हो उतना अच्छा। ज्ञान के मामले में ऐसा है कि किसी का ज्ञान अगर किसी के काम आ जाए तो इससे अच्छी बात ही नहीं है। तो आज एक ज्ञान जो पेट्रोल हम भरते हैं तो पेट्रोल गाड़ी में भरते वक्त वो तीन कौन सी एंगल्स को ध्यान में रखना चाहिए, इसीलिए आज triangle theory of refuelling petrol. तो पेट्रोल जहाँ से भी आप रिफ्यूल करते हैं वो तीन बातों का ध्यान दो तो मज़ा आ जाएगा आपको। आपकी गाड़ी का एवरेज इंपॉर्टेंट है, आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो बराबर चल रहा है ये कैसे मालूम पड़ेगा, आपकी गाड़ी एवरेज दे रही है, इंजन सही चल रहा है और उसका मेंटेनेंस बराबर हो रहा है कि नहीं। तो आपकी गाड़ी लंबी चलेंगी क्यों? अगर ये तीन बातों का ध्यान रखोगे तो डेफिनेटली होगी, लेकिन ये तीन बातें आपको आएगी कहाँ से, वो triangle theory of refuelling petrol से मैं आपको समझाना चाहूँगा। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि पेट्रोल भराए हमेशा सुबह के समय, पेट्रोल कभी भी दोपहर या शाम को ना भराएं, क्योंकि पेट्रोल की जो डेंसिटी होती है, यदि आप ध्यान से ये बात सुन रहे होंगे तो आप समझ गए होंगे कि सुबह का मौसम अच्छा होता है और शाम से सुबह तक जो 12 घंटे का समय गया होता है वो ठंडा जाता है। तो सुबह 7 बजे के आसपास यदि आप पेट्रोल स्टेशन जाए तो आप देखेंगे कि आपके टैंक में पेट्रोल ज़्यादा आता है, क्योंकि पेट्रोल की डेंसिटी उस टाइम पे, रेट ऑफ इवेपोरेशन कम रहता है, इसलिए डेंसिटी अच्छी होती है। तो वो आप पेट्रोल जब भरेंगे तो उतने ही पैसे में, मान लीजिए 100 रुपये का पेट्रोल आप भरते हैं तो आ, उसमें जो पेट्रोल की मात्रा मिल रही है आपको वो सबसे ज़्यादा होती है यदि आपने सुबह के समय पेट्रोल भरा तो। एक दूसरा, यदि आप पेट्रोल भर रहे हैं तो कभी भी पेट्रोल का जो फुल कैपेसिटी होता है उतना ना भरें, 1 लीटर हमेशा कम भरें, क्योंकि आ, इसकी जो गैस होती है अंदर में, वो गैस के वजह से एक्सप्लोजन भी होते हैं, स्पेशली उन सिटीज़ में, उन कंट्रीज़ में जहाँ पर पाया गया है कि टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा होता है। नॉर्मली नागपुर जहाँ से जहाँ हम रह रहे हैं उस वो टेम्परेचर ज़्यादातर अमूमन 30 के ऊपर होता है और कई बार तो ये 40 और 48 के आसपास भी जाता है गर्मियों के टाइम पर। हर हाल में आप अपने पेट्रोल टैंक को 1 लीटर कम अगर भरते हैं कैपेसिटी से पेट्रोल तो फ़ायदा ही है आपका, आप एटलीस्ट अवॉइड कर रहे हैं एक एक्सीडेंट को, और एक्सीडेंट अवॉइड करना यानी जान को, अपने आप को बचाना, क्योंकि ये बहुत फेटल होता है।
तो ये आप कर लें। और तीसरा, यदि आप समझ गए हैं कि पेट्रोल सुबह सात के आसपास भरें या उससे पहले भर सके तो बहुत अच्छा। पेट्रोल भरते वक्त कैपेसिटी से एक लीटर हमेशा कम भरे, फुल टैंक बोलने की ज़रूरत नहीं है भैया, एक लीटर आपको मालूम रहता है कि आपकी पेट्रोल की टंकी या टू व्हीलर फोर व्हीलर वो कितने की है, तो उससे एक लीटर हमेशा कम भरे। आइडियली जैसे मैं करता हूँ वैसा आप कर सकते हैं। मैं अपने गाड़ी का चार लीटर साढ़े चार लीटर का कैपेसिटी है, मैं तीन सौ रुपये का पेट्रोल भरता हूँ, तो मैं मॉनिटर कर पाता हूँ कि वो तीन सौ लीटर का पेट्रोल सुबह के समय जब भरता हूँ तो वो कितना किलोमीटर देगा, और मेरे को आइडिया रहता है कि एग्जैक्टली ये अभी नियरिंग है, इसको रिफ्यूलिंग की आवश्यकता है, तो मैं वहाँ से भर लेता हूँ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। या तो आप तय कर ले कि तीन सौ रुपये का भर लेंगे, या पैसे से कर लें, या फिक्स कर ले कि आप चार लीटर की अगर कैपेसिटी है तो तीन लीटर ही भरें। तीसरा, यदि आप पेट्रोल भर रहे हैं सुबह के टाइम और पेट्रोल फिक्स भर रहे हैं, एक लीटर कैपेसिटी में कम भर रहे हैं या फिर एक पैसे का भर रहे हैं, तो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि हमेशा पेट्रोल वहाँ से भरिए जहाँ पर आपका आने जाने ईजिली एक्सेसिबल है। ऑफिस जाते वक्त जो आपके रास्ते में पहला पेट्रोल पंप बनता है उसी से भरें। एक और चीज़, आ, हमेशा उसी पेट्रोल पंप से भरे ताकि आपको मालूम पड़े कि आपका एक तो सुबह जो भरा वो उसका पेट्रोल आपको मैक्सिमम मिलेगा। सेकंड, आप एक फिक्स अमाउंट का या एक फिक्स कैपेसिटी का पेट्रोल भर रहे हैं तो आपको मालूम है कितना रहेगा। थर्ड, उसी से भर रहे हैं आप तो आपको कभी देखने या सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि मेरी गाड़ी में कम पेट्रोल जा रहा है या ज़्यादा जा रहा है। तो ऐसा तीन करने से आपके गाड़ी का एवरेज मॉनिटरिंग ईजी हो जाता है। आपकी गाड़ी में जो पेट्रोल जा रहा है इस ये सही है गलत है ये भी जानने की जानने का मौका मिलता है। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आपकी गाड़ी का मेंटेनेंस सही होगा, क्योंकि आप ये जो तीन काम कर रहे हैं एक्चुअली गाड़ी की लॉन्जिविटी भी तय करती है। जाते जाते अगर आप ये तीन बात मेरे triangle theory of refuelling petrol अगर आपने अच्छे से समझ लिया होगा, पेट्रोल या डीजल ले लीजिए, रिफ्यूलिंग रिफ्यूलिंग होता है, तो यदि ये Triangle theory of refuelling आप समझ गए होंगे तो एक बात और कि रिलायंस एक ऐसा पेट्रोल पंप है जहाँ पर एडल्टरेशन के चांसेस बिल्कुल निल है। तो मैं अपनी गाड़ी को हमेशा, क्योंकि मैं एक ऐसी जगह रहता हूँ जहाँ रास्ते में रिलायंस का पेट्रोल पंप आता है, मैं इसे प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको बता रहा हूँ कि एडल्ट्रेशन बाकी जगह पे बहुत है। मैं किसी और का नाम नहीं लूँगा, लेकिन जो मैं जानता हूँ कि यहाँ से आपको एडल्टरेटेड पेट्रोल नहीं मिलेगा या डीजल नहीं मिलेगा, तो आपकी रिफ्यूलिंग बड़ी ऑप्टिमाइजिंग होंगी और बड़ी सेटिस्फाइड रहेगी। तो सेटिस्फाइंग एंड ऑप्टिमाइजिंग ये दोनों फैक्टर को लेकर मैं जो कर रहा हूँ मैं वो आपको मेरी ओर से बता रहा हूँ। तो ये triangle theory of refuelling petrol और डीजल, इस पे आप तीन बातें याद रखिए कि सुबह सात के आसपास या पहले पेट्रोल भरिए, एक लीटर कैपेसिटी से कम भरिए या एक फिक्स अमाउंट का भरिए। और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट, किसी एक पेट्रोल पंप या पेट्रोल स्टेशन से ही भरिए। तो देखिएगा आपकी ये तीन चीज़ें जो मॉनिटरिंग होने वाली है, आपकी गाड़ी का एवरेज, उसका मेंटेनेंस मोस्ट इंपॉर्टेंट, और गाड़ी में सही पेट्रोल जा रहा है कि नहीं, ये आप बड़े आसानी से लगा सकते हैं। और आप अपनी गाड़ी का बेहतर ख्याल रखेंगे, क्योंकि गाड़ी एक वाहन जो आपको एक से दूसरी जगह लेके जाता है, आपकी सेफ्टी तय करता है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके बगैर आप चल नहीं सकते। तो उसका ख्याल रखेंगे तो डेफिनेटली आपका ख्याल ऑटोमेटिक हो जाता है। धन्यवाद।